वेल्गम टो मैं यूटूब चैनल अली रूहानी दुनिया दोस्तों आज बात करूँ इस्टोन प्रोब्लम किडिनी में इस्टोन हो जाती है पत्री हो जाती है लोग बहुत परेशान इस बात को लेके काफी लोग चिंतित रहते हैं कि बहुत सारी दवय कर ली क्योंकि पत्र की शिकायत से तो नीरी के साइड इफेक्ट और नीरी टैबलेट और नीरी सिरप मार्केट के अंदर बहुत सारी दवाईया है यह भी आयूरवेद है और भी बहुत सारी दवाईया है मार्केट के अंदर जो सिरप आते हैं वो भी देशी ही आते हैं अब बात कर लिजाए ल कितनी एमम तक आप इसको इस्तमाल कर सकते हैं नीरी को अगर आपके साथ 80 एमम या 10 एमम तक आपके पत्री तो आप जो है खाली एक टैबलेट क्हा सकते हैं सुबहह मैं और शाम में खा सकते mai 4-5 बजए jviamente तिन में हुआ है अच्छा है क्योंकि नीरी जो सिरप है différents सार्थ में जोह घर्मी पैदा कर देता है कहाँ कहां गर्मी पैदा है हमारा उसमें थोड़ी दिक्ट आ जाती है जैसे नयट फोल का होना ये फिर थोड़ा पेशाब जल्दी unat ये फिर धर ध rend of या फिर पेशाब के रास्ते ने इस्टोन को काट देता है दो तीन अमम की पत्री को तो वैसे घोल देता है नीरी टैबलेट नीरी सिरफ बहुत अच्छा रिजल्ट है बहुत ही जबर्दस रिजल्ट है बस इसके साथ में थोड़ी सवधानिया बरतिनी चाहिए मेरे हिसाब से तो दिन में सिर्फ एक ही बार ली जाए चाहिए जितनी भी पड़ी पत्री हो पलस इसके साथ में आप इसके सायड टेफेक्ट में बच तीज गाम करते ठीक है चाहे जैसे भी पत्री हो यह आपकी घोल देगी अब मार्किट के अंदर बहुत सारी दवाईया है आजूरवेट के अंदर शर्बत आलू-बालू है जो दीरे-दीरे से घोल के स्टोन को जो है बाहर निकाल लेता है लेकिन जितनी भी दवाईया है इस टोन की पत्री क किड़नी रोग मतलब पेशाप का देरे आना तेजी सा आना यह मतलब बहुत ज़्यादे प्यास का लगना अगर आपको इस तरह की दिक्कत होती है तो निरी आप इस्तमाल कर सकते हैं थोड़ी थोड़ी जैसा मैं आपको बता है कि कम मातरा में है अब इसके साथ में आपको आपके पानी को सही फिल्टर करेंगे उतना पेशाब नहीं आएगा दूसरा किसी भी पत्री के मरीज को साइड इफेक्ट से बचने के लिए शहद का इस्तमाल करना चाहिए अगर आप सुबह खाली पेट एक चम मच शहद लेते हैं तो आपका घुरता मजबूत हो जाएग क्योंकि जो तेज़ दवाजिया होती हैं उनसे मसाना कमज़ोर हो जाता है और जब मसाना कमज़ोर हो जाता हो सुजन की प्रोबलम बढ़ने लगती है यह मैं आपको बता रहा हूँ यह बाद आपको डौक्टर नहीं बताएंगे इस्टोन होने के कुछ दिन बाद आदमी क गुष शिकायत होने लगती गयर stewn wokeya इंसान साथ में प्रोब्लम में रहती हूँ क्या प्रोभ्लम रहती है कि पेसाप का बार बार आना थोड़ा थोड़ा पेशाब आना ये एक शिकायत जिन लोगो रहती वो मुझे कमेंट जरूर करेंगे ठीक है मैं आपको बता दिया आप कुछ कागनज भी इस्तमाल कर सकते हैं एक गोली एक टाइम में हमदर्द की है वो भी आप इस्तमाल कर सकते हैं अगर आपके किडिनी में पहले जो है श्टोन थी और वह बाह बहुत तेजी के साथ पत्री को घोलने में मदद करती है और अगर आपको यह दवाईया सूट नहीं करती जैसे कि कुछ लोग कहते हैं कि मेरे तो गुर्दों पे सूजन आ जाती है एकदम दवाई तेज है हो सकता है कि गुर्दों में सूजन आए बिलकुल आए भाई दव भाई बहुत तेजी तलवार की तरह काम करती है तो आप क्या कर सकते हैं आप कुल्थी की डाल साट गराम और तीस गराम कलमी सोड़ा यह आप ले सकते हैं इसका पाउडर बनाएं घर पे लाकि आदी चम्मच सुबा को खाली पेट मठ्थे के साथ में आप एक टाइम ले सक सकते हैं तो कर लें वह अच्छी दवाए और यह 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 वह बहुत अच्छी दवाए तो आशीर जो आप बचने के लिए आप जो है का आप जो है अगर आपको शहद नहीं मिलता तो शरृबद व जो आपको पंसारी से मिल जाएगा वो आप जरूर इस्त माल करें जिन कि पहलेगा कि तरह की जलन मसानिक अंदर नहीं होगी। और गुर्दे सही तरीके से अपना काम करने लगेंगे। पाणी को सही तरीके से फिल्टर करने लगेंगे। पथरी नहीं बनेगे। मिलता हूने आक्ष्ट वीडियो में जेहिन दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर करते जाना